फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो देखिए, असम के जो pharmacist exam के लिए हमने MCQ series स्टार्ट करी थी, इसको आगे कंटिन्यू करते हैं। तो इसके मैंने जो पार्ट अपलोड कर दी है उनकी अलग अलग से प्लेलिस्ट भी बना दी है, ठीक है। तो आ, आपको जो उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूँगी, आप वहाँ से आ, देख सकते हैं इसके जो भी प्रीवियस पार्ट्स मैंने अपलोड किए हैं। ओके, और ये जो MCQs हम अपने चैनल पर डिस्कस करते हैं ये सभी फार्मा एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। जीपैट, नाइपर, ड्रग इंस्पेक्टर और स्टेट फार्मासिस्ट एग्जाम्स हैं, ठीक है। किसी भी स्टेट का आपका फार्मासिस्ट का एग्जाम है, असम का है, महाराष्ट्र का है, ठीक है, किसी भी स्टेट का है, तो ये MCQs आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर किसी भी फार्मा एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिलते रहें। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए
क्वेश्चन है non competitive enzyme inhibitor is, option देखिए एलोप्यूरिनॉल, कार्बिडोपा, फाइसोस्टिग्मिन या एसिटाजोलामाइड। इनमें से जो नॉन कॉम्पिटिटिव एंजाइम इनहिबिटर हमें बताना है कौन सा है, ठीक है। देखिए जो इसका आंसर है वो होगा एसिटाजोलामाइड। एसिटाजोलामाइड क्या होता है? नॉन कॉम्पिटिटिव एंजाइम इनहिबिटर होता है। और एसिटाजोलामाइड जो है ये किस में पढ़ते हैं हम? कार्बोनिक अनहाइड्रेज इनहिबिटर्स जो होते हैं ना, वो होता है एसिटाजोलामाइड। कार्बोनिक अनहाइड्रेज एंजाइम्स जो होता है प्रोक्सिमल ट्यूबुल्स की सेल्स में प्रेजेंट होता है, उसको इनहिबिट करता है, तो ये होता है एसिटाजोलामाइड। और ये नॉन कॉम्पिटिटिव एंजाइम इनहिबिटर होता है, ये आपको याद रखना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ओके, और इसमें जो एलोप्यूरिनॉल दिया हुआ है, एलोप्यूरिनॉल जो होता है ड्रग ऑफ चॉइस होती है किसके लिए? क्रोनिक गाउट के लिए। ओके, तो क्रोनिक गाउट जो होता है उसके लिए ड्रग ऑफ चॉइस होता है क्या? एलोप्यूरिनॉल। तो एलोप्यूरिनॉल क्या करता है? ज़ैंथिन ऑक्सीडेज जो एंजाइम होता है उसको इनहिबिट करता है। ये भी क्वेश्चन कई बार आता है कि एलोप्यूरिनॉल क्या है? ज़ैंथिन ऑक्सीडेज इनहिबिटर होता है एलोप्यूरिनॉल। ओके, और क्रोनिक गाउट में इसको देते हैं, ये हाइपोज़ैंथिन एनालॉग होता है। और कार्बिडोपा जो इसमें ऑप्शंस में दिया हुआ है, कार्बिडोपा क्या होता है? देखिए एंटी पार्किंसंस ड्रग में आप पढ़ते हैं, कार्बिडोपा जो होता है पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर होता है। कार्बिडोपा और बेंसीराजाइड दो ड्रग आती है इसमें। तो कार्बिडोपा को किसके साथ देते हैं? लीवोडोपा के साथ। लीवोडोपा जो होता है डोपामिन का प्रोड्रग होता है। डोपामिन एज इट इज़ जो होता है ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं कर पाता, इसलिए इसका प्रोड्रग जो होता है लीवोडोपा देते हैं। लेकिन क्या होता है लीवोडोपा का अगर पेरिफेरी में ही डिकार्बो, क्योंकि लीवोडोपा के डिकार्बोक्सिलेशन से डोपामिन बनता है, लेकिन अगर लीवोडोपा का पेरिफेरी में ही डिकार्बोक्सिलेशन हो जाएगा तो क्या होगा, डोपामिन तो ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर ही नहीं पाता, इसलिए लीवोडोपा के साथ देते हैं पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर्स देते हैं, जैसे कार्बिडोपा हो गया। तो कार्बिडोपा जो है ये पेरिफेरी में इसके डिकार्बोक्सिलेशन को इनहिबिट करता है, जिससे क्या होता है ज़्यादा से ज़्यादा डोपामिन, ये लीवोडोपा है ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर जाएगा, ठीक है, फिर बाद में ब्रेन में जाके ये डोपामिन में कन्वर्ट हो जाता है। ओके, तो ये है ये हो गया किसके बारे में, कार्बिडोपा के बारे में। ओके, तो ये कार्बिडोपा जो होता है ये ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं कर पाता, ठीक है, इसलिए जो नहीं तो क्या होगा कि बाद में ये इसका डिकार्बोक्सिलेशन होने नहीं देगा, लिवोडोपा का डोपामिन बनने नहीं देगा, तो ले इसलिए जो होता है ये कार, कार्बिडोपा क्या होता है, ब्लड ब्रेन बैरियर को ये क्रॉस नहीं कर पाता। ओके, तो ये हो गया हमारा कार्बिडोपा के बारे में। तो इसलिए जो ये ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं कर पाता, इसलिए जो ब्रेन के अंदर जो लीवोडोपा का कन्वर्जन होता है डोपामिन के अंदर, उसको ये इनहिबिट नहीं करता, ठीक है। तो ये हो जाएगा। और एक फाइसोस्टिग्मिन दिया हुआ है, फाइसोस्टिग्मिन क्या है, फाइसोस्टिग्मिन जो होता है ये एंटीकोलिनेस्ट्रेज में आता है। जो आप एंटीकोलिनेस्ट्रेज पढ़ते हैं उसमें एक तो आप रिवर्सिबल पढ़ते हैं कि इरिवर्सिबल पढ़ते हैं। तो रिवर्सिबल जो एंटीकोलिनेस्ट्रेज होता है उसमें आते हैं कार्बामेट्स जो आते हैं, उसमें आपका फाइसोस्टिग्मिन आता है। ओके, तो ये कार्बामेट्स जो होते हैं इसमें फाइसोस्टिग्मिन आता है, नियोस्टिग्मिन आता है, पायरिडोस्टिग्मिन आता है, एड्रोफोनियम आता है, और इसमें कौन सा आता है, रिवास्टिग्मिन, डोनिपिजिल, गैलेंटामिन, ये सब आता है। और एक टैक्रिन जो होता है, एक्रिडिन के अंदर जो टैक्रिन आता है। ओके, ये थोड़ा सा क्लासिफिकेशन है, तो एक बार आप देखिए साथ साथ में जो क्लासिफिकेशन को रिवाइज करते रहा, जितना क्लासिफिकेशन आप रिवाइज करेंगे उतनी ज़्यादा ड्रग्स आपको याद हो जाती हैं। देखिए हमारा इसका हो गया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन देखिए, तो इसका आंसर हमारा एस्टाजोलामाइड हो गया। ओके, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, the price that equates market supply and market demand is called. Option देखिए market restoring price, market depreciating price, market clearing price, market elastic price. तो price that equate market supply and market demand is called market clearing price, option C right. Contain तो मीर किस में आता है, जो आप ओलियो गम रेजिन्स पढ़ते हैं ना, ओलियो गम रेजिन्स में तीन ड्रग आती है, कौन कौन सी मैं आपको जी ए एम से याद करना बताती हूँ। गूगल आता है, मीर आता है, एसाफोइटिडा आता है। हमेशा मैं आपको बताती हूँ तीन ड्रग होती है ओलियो गम रेजिन्स में जो आती है, गूगल, मीर और एसाफोइटिडा। तो मीर कंटेन ऑप्शन देखिए गम, एल्कलॉइड, प्रोटीन है, ग्लाइकोसाइड्स, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, गम, है ना, ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। तो मीर में क्या होता है, ये गम आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, मीर कंटेन गम, ठीक है। जो मीर है इसका सोर्स एक बार आप देख लीजिएगा, ये क्या होता है, ओलियो गम रेजिन्स होता है और इसका सोर्स होता है कोमिफोरा मोलमोल होता है, कोमिफोरा मोलमोल इसका सोर्स होता है, बर्सीरेसिस की फैमिली होती है, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा। तो इसका ऑप्शन ए हो गया गम। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है एक्टिव मेटाबोलाइट ऑफ इमिप्रामिन। देखिए इमिप्रामिन किस में आता है, ये एंटी डिप्रेसेंट्स में आता है। एंटी एंटी डिप्रेसेंट्स में जो टी सी एज होती है, ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स जो होते हैं उसमें आप आपका आता है इमिप्रामिन। देखिए ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स जो होते हैं तो उसमें एक तो आता है एन ए मतलब nor adrenaline and five H T मतलब फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामिन मतलब serotonin, N A and five H T reuptake inhibitors आते हैं, और एक हो, एक होते हैं predominantly N A reuptake inhibitor होते हैं। तो इमिप्रामिन तो किस में आता है, N A and five H T reuptake inhibitor में आता है। इसमें आता है इमिप्रामिन, क्लोमिप्रामिन, ट्रिमीप्रामिन, डॉक्सीपिन, डोथिपिन और एक होता है एमिट्रिप्टाइलिन, ये सब ड्रग्स आती है, ठीक है। और जो प्रीडोमिनेंटली एन ए रीअपटेक इनहिबिटर्स में आता है जो ये हमारा इमिप्रामिन है, इसका जो एक्टिव मेटाबोलाइट होता है, ठीक है, वो, वो इसमें आता है। देखिए देखिए एक second, active metabolite of imipramine desipramine, ठीक है, तो जो प्रीडोमिनेंटली एन ए रीअपटेक इनहिबिटर है उसमें हमारा डेसीप्रामिन आ जाएगा, ठीक है, तो आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो एक्टिव मेटाबोलाइट इमिप्रामिन का हो जाएगा हमारा डेसीप्रामिन हो जाएगा। तो ये किस में से, ये किसमें आता है, एंटी डिप्रेसेंट्स में आता है, सारे के सारे ड्रग्स एंटी डिप्रेसेंट्स के दिए हुए हैं। ओके, नोट्रिप्टाइलिन है, एमिट्रिप्टाइलिन है, ठीक है, एलोजेंथिन अलग है। तो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, जो इमिप्रामिन का एक्टिव मेटाबोलाइट क्या हो गया, डेसीप्रामिन हो जाएगा, ठीक है। और जो ये एमिट्रिप्टाइलिन है ना, इसका एक्टिव मेटाबोलाइट होता है नोट्रिप्टाइलिन, जो ऑप्शंस में आपको दिया हुआ है ना, जैसे एमिट्रिप्टाइलिन दिया हुआ है, इसका एक्टिव मेटाबोलाइट होता है नोट्रिप्टाइलिन होता है। ओके, तो ये भी आप याद कर लेना। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है the protein DNA complex in higher organism is called. तो देखिए जो प्रोटीन डीएनए कॉम्प्लेक्स होता है हायर ऑर्गेनिज्म में, इसको क्या बोलते हैं, क्रोमेटिन बोलते हैं। ऑप्शन बी आपने राइट करना है, क्रोमेटिन। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या है, who among the following is referred to as the father of Indian pharmacy. तो आपको ये पता होनी चाहिए एम एल श्रोफ है, तो इसका ऑप्शन जो है एम एल श्रोफ आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है नेचुरली अकरिंग सिम्पैथोलिटिक। देखिए नेचुरली अकरिंग सिम्पैथोलिटिक जो है ये रिजर्पिन होता है, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा रिजर्पिन, जो रोवोल्फिया से ऑब्टेन होता है, रोवोल्फिया सर्पेंटाइना एपोसाइनेसिस की फैमिली होती है, इंडोल अल्कलॉइड्स में आप पढ़ते हैं जो रोवोल्फिया आता है। तो इसमें जो रिजर्पिन होता है वो क्या होता है, नेचुरली अकरिंग हो गया क्योंकि ये इससे मिल रहा है, रोवोल्फिया से मिल रहा है, और ये सिम्पैथोलिटिक होता है। ओके, ये एंटी हाइपरटेंसिव होता है रिजर्पिन। तो रिजर्पिन के ऊपर क्वेश्चन ना काफ़ी बार आता है, रिजर्पिन के ऊपर क्वेश्चन आता ही आता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रिजर्पिन। ओके, तो आप इसको ध्यान से पढ़ लेना। इसमें जो स्ट्रैकनिन है, स्ट्रैकनिन और ब्रूसिन जो होते हैं ये नक्स वोमिका में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। नक्स वोमिका भी इंडोल अल्कलॉइड्स में आता है ना, तो इसमें स्ट्रैकनिन और ब्रूसिन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। मॉर्फिन जो है ये आइसोक्विनोलिन अल्कलॉइड्स में जो ओपियम पढ़ते हैं, ओपियम में प्रेजेंट होता है मॉर्फिन। क्विनीन जो है, क्विनीन सिनकोना जो अल्कलॉइड्स, सिनकोना अल्कलॉइड में होता है, क्विनीन और क्विनिडीन प्रेजेंट होते हैं किसमें, सिनकोना में। सिनकोना किसमें आती है, क्विनोलिन अल्कलॉइड्स में आता है सिनकोना, है ना। क्विनोलिन अल्कलॉइड्स जो होते हैं उसमें आप सिनकोना और कैम्प्टोथिका दो ड्रग पढ़ते हैं ना, सिनकोना और कैम्प्टोथिका। मैंने आपको क्यू सी सी से याद करना भी बता रखा है इनको, ठीक है। तो एक क्विनीन होता है जो, अम, एंटी मलेरियल होता है, ड्रग ऑफ चॉइस होती है सेरिब्रल मलेरिया में, ये भी ध्यान रखना है। क्विनीन क्या है, ड्रग ऑफ चॉइस होती है किसमें, सेरिब्रल मलेरिया में, है ना। नेक्स्ट देखिए phase in mitosis in which complementary of 46 chromosomes is visible under a microscope, ठीक है। तो कौन सी फेज है माइटोसिस की जिसमें 46 जो क्रोमोसोम्स जो होते हैं ना, तो वो मतलब विजिबल होते हैं, ठीक है। तो ये कौन सी होती है, ऑप्शन देख लिए होंगे आपने, तो ये होती है प्रोफेज होती है, ठीक है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा, ये प्रोफेज में होता है। नेक्स्ट देखिए कौन सा है, which of the following is also called milk of magnesia. तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो है ये कौन सा है, ऑप्शन देख लीजिए आप इसके।
ये है magnesium chloride, magnesium hydroxide, magnesium oxide या मैग्नीशियम सल्फेट, ठीक है। तो जो ये मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो होता है ये होता है सेवन पॉइंट फाइव या कहीं कहीं पे आपको एट, एट भी मिलेगा, ठीक है। Seven five, seven point five percent या एट परसेंट सोल्यूशन होता है किसका, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होता है, सेवन पॉइंट फाइव या फिर एट परसेंट सोल्यूशन होता है किसका, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का, M G O H twice का, ओके। तो आपने ऑप्शन बी इसका टिक करना है। और मैग्नीशियम सल्फेट जो है कैथार्टिक होता है। कई बार ऐसे ऑप्शंस दिए होते हैं, आपको पूछ लेते हैं कि विच वन इज़ कैथार्टिक, उसमें मैग्नीशियम सल्फेट ये क्वेश्चन कई बार आता है, या फिर मैग्नीशियम सल्फेट इज़ तो क्या होता है, कैथार्टिक में आता है, तो ये ध्यान रखना। नेक्स्ट देखिए question, which of the following is not a cell derive mediator for inflammations. Option देखिए vasoactive amines, acidic lipids, lymphokines, kinins. तो ऑप्शन डी हो जाएगा हमारा, काइनिन्स राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए clinical obesity is a condition in which B M I range is. Options देख लीजिए, ठीक है। तो बी एम आई जो है ये होता है बॉडी मास इंडेक्स होता है, ठीक है, बॉडी मास इंडेक्स है। तो बी एम आई की रेंज जो है तो आप एक बार ये थोड़ा सा देख लेना, इसके ऊपर भी क्वेश्चन बन जाता है। तो क्लिनिकल ओबेसिटी में जो इसकी रेंज कितनी होती है, ये होती है ऑप्शन सी हो जाएगा thirty to forty kilogram per metre square, ठीक है। इसकी यूनिट जो होती है किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर होती है, ये भी ध्यान रखना। नेक्स्ट देखिए आपका क्वेश्चन है ट्वेल्व है, valerenone is the active constituent present in. तो वेलरिनोन किस में प्रेजेंट होता है, देखिए ऑप्शंस देख लीजिए। तो ये जटमंसी में प्रेजेंट होता है, ऑप्शन बी जो है जटमंसी इसका राइट हो जाएगा। जटमंसी जो है टर्पिनोडल ड्रग्स में आती है, इसका सोर्स होता है ड्राइड राइजोम्स ऑफ, तो ये किससे मिलती है, Nardostachys, Nardostachys, dried rhizomes of Nardostachys jatamansi, ठीक है, ये इसका सोर्स होता है। और इसकी फैमिली क्या होती है, वेलेरियनेसी, वेलेरियनेसी इसकी फैमिली होती है। और इसका कॉन्स्टिट्यूएंट हो गया वेलरिनोन, जो आपको ऑप्शंस में दिया हुआ है, ठीक है। और सिनकोना के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। और मायरोबैलन, बहेरा, हड़े, हरडा, ये सब जो टर्पिन, जो टैनिन्स की ड्रग्स में आते हैं, ठीक है। काल में जो है ये ग्लाइकोसाइड्स की में आता है। नेक्स्ट क्या है, price fixed by the Indian government for the schedule formulations according to provision of DPCO, drug price control order, ठीक है। तो इसमें जो price fixed by Indian government for scheduled formulations, तो ये क्या है, देखिए ceiling price, retail price, schedule price है, होल सेल प्राइस। तो ये सीलिंग प्राइस होता है, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा, सीलिंग प्राइस ध्यान रखना है। नेक्स्ट है deficiency In the activity of sphingomyelinase, ठीक है, एंजाइम लीड्स टू, तो स्फिंगोमाइलिनेज की एक्टिविटी की डेफिशिएंसी जो होती है, स्फिंगोमाइलिनेज एंजाइम जो है तो इसकी डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज़ होएगी? देखिए Niemann Pick disease, Jakob disease, Krabbe's या गोचर डिजीज़। तो ये नीमन पिक डिजीज़ है, आपने ऑप्शन ए बिल्कुल टिक करना है, ठीक है। तो स्फिंगोमाइलिनेज की डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज़ हो गई? नीमन पिक डिजीज़ हो गई। अब ऐसे आपको जैकोब डिजीज़ का भी थोड़ा सा देख लेना है, क्रैबेज डिजीज़ है, गोचर डिजीज़ है, एक फार्बर डिजीज़ भी होता है, तो इन सब का देख लेना इनमें कौन सा एंजाइम डेफिशिएंट है, ठीक है। तो ये क्रैबेज डिजीज़ में जैसे बीटा गैलेक्टोसिडेज जो एंजाइम डेफिशिएंट होता है, गोचर्स में बीटा ग्लूकोसाइडेज होता है, ठीक है। तो आप एक बार इसको सारा अच्छे से पढ़ लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर क्वेश्चन बिल्कुल डायरेक्ट आता है कि इस एक मतलब दे देंगे कि इस डिजीज़ में कौन सा, जैसे गोचर डिजीज़ में पूछ लेंगे कौन सा एंजाइम डेफिशिएंट है। नेक्स्ट देखिए channel involving retailer and wholesaler is, option देखिए प्राइमरी चैनल, सेकेंडरी, टिपिकल या मार्केटिंग, तो टिपिकल चैनल होते हैं, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is a plasma kinin, option देखिए कैलिडिन, सीरोटोनिन, हिस्टामिन या रेनिन, तो ऑप्शन ए हो जाएगा, ये कैलिडिन होता है। नेक्स्ट है in the presence of food absorption of drug such as ampicillin, ampicillin जो है एक पेनिसिलिन जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम, जो एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम पेनिसिलिन होती है ना, उसमें आती है एम्पीसिलिन, है ना। तो अगर फूड की प्रेजेंस होती है तो जो पेनिस, जो एम्पीसिलिन है इसका एब्जॉर्प्शन क्या होता है कि रिड्यूस होगा, आपको ये याद रखना है, इसका जो एब्जॉर्प्शन क्या होगा रिड्यूस, तो ऑप्शन जो है डी बिल्कुल सही हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट पूछा है आपसे hetero atom present in phenothiazine ring. देखिए फिनोथायाजिन रिंग जो है इसमें देखिए ऐसे होता है, ये है हमारा है फिनोथायाजिन रिंग, ये तीन रिंग बना दी, ठीक है। तो ये फिनोथायाजिन रिंग में कौन से हिटेरो एटम है, इसमें सल्फर और नाइट्रोजन होता है, ध्यान रखना आपने, ठीक है। फिर जो भी ड्रग है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे साइड चेन हो जाएगी, जैसे फिनोथायाजिन रिंग है, कार्बामाजिपिन, सॉरी जो आपकी क्लोरप्रोमाजिन जो एंटीसाइकोटिक ड्रग पड़ते हैं ना, क्लोरप्रोमाजिन जो है उसमें फिनोथायाजिन रिंग प्रेजेंट होती है, तो उसमें जो यहाँ पर साइड चेन है ये हो जाएगी C S two, C S two, C S two and C S three, C S three, ठीक है। तो ये जो साइड चेन हो जाती है, तो ठीक है, तो इसमें कौन से हेटेरो एटम होंगे, तो इसमें सल्फर एंड नाइट्रोजन, तो आपने ऑप्शन बी टिक करना है इसमें, ठीक है। तो फिनोथायाजिन जो रिंग है ये किस किस में प्रेजेंट होती है, जैसे क्लो, मैंने आपको बता दिया, एक तो क्लोरप्रोमाजिन, ठीक है, क्लोरप्रोमाजिन के अंदर प्रेजेंट होती है, और एक आप जो एंटीहिस्टामिन इसमें प्रोमिथाजिन पढ़ते हैं ना, प्रोमिथाजिन, उसके अंदर भी फिनोथायाजिन रिंग प्रेजेंट होती है, ध्यान रखना है आपने। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है percentage change in quantity caused by 1% change in price is known as. Option देख लीजिए, Inelasticity of demand, cross price elasticity, income elasticity of demand या प्राइस इलास्टिसिटी। तो percentage change in quantity caused by one percent change in price is known as price elasticity of demand. Option D आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए शेड्यूल एस के बारे में क्वेश्चन है। शेड्यूल एस में क्या आता है, मैंने आपको बता रखा है कॉस्मेटिक्स जो है, स्टैंडर्ड्स फॉर कॉस्मेटिक्स, तो इस कॉस्मेटिक्स के एस को हम इससे रिलेट करके याद कर सकते हैं। शेड्यूल एस में आता है standards for cosmetics, option B right हो जाएगा। Standards for patent proprietary medicine जो होता है शेड्यूल वी में आता है। मैंने आपको वी से भी बताया हुआ था, शेड्यूल वी में वी पी पी आप याद कर लीजिए, पेटेंट एंड प्रोप्राइटरी मेडिसिन। और standards for disinfectant fluid schedule O में आ जाएगा, और standards for biological and special products schedule C C one में आते हैं ना। तो शेड्यूल्स जो है सारे के सारे शेड्यूल्स अच्छे से पढ़ लेना। शेड्यूल्स का बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है, बिल्कुल सीधा क्वेश्चन आता है शेड्यूल्स के ऊपर। इसका वीडियो मैंने भी अपलोड किया है, आप वो भी चेक कर लेना। नेक्स्ट देखिए which of the following is an anti thyroid drug. तो एंटी थायराइड ड्रग कौन सा है, देखिए एंटी थायराइड ड्रग में आप याद कर लीजिए कार्बिमाजोल है, मैथिमाजोल है, प्रोपाइल थायोयूरासिल है, ये सब क्या होती है, एंटी थायराइड ड्रग होती है। ऑप्शन देख लीजिए, इसमें मैथिमाजोल दिया हुआ है, ठीक है, आपका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। मैथिमाजोल जो है ये क्या है, एंटी थायराइड ड्रग है। ओके, नेक्स्ट ये टोलाजामाइड है, क्लोरप्रोपामाइड, ये सब एंटी डायबिटिक ड्रग दी हुई है जो ओरल हाइपोग्लाइसेमिक्स में आप पढ़ते हैं ना, वो है ये। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है disease that is completely eradicated from India through systemised immunisation programme is. तो कौन सी डिजीज है जो कम्प्लीटली इरेडिकेट हो चुकी है, देखिए diphtheria, small pox, whooping cough या लेप्रोसी। तो ये स्मॉल पॉक्स है, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा आपका स्मॉल पॉक्स, बिल्कुल राइट हो जाएगा इसका। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है Wilms tumour is also known as. Option देखिए हिपेटोब्लास्टोमा, नेफ्रोब्लास्टोमा, न्यूरोब्लास्टोमा या नन। तो विल्म्स ट्यूमर जो होता है इसको नेफ्रोब्लास्टोमा भी बोलते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा नेफ्रोब्लास्टोमा। ओके, नेक्स्ट है कुर्ची इज ए. देखिए कुर्ची किस में आता है, जो स्टीरोइडल अल्कलॉइड्स आते हैं ना, तो उसमें मैं आपको वी ए के जो है विरेट्रम है, अश्वगंधा है और कुर्ची, ठीक है, ये होती है स्टीरोइडल अल्कलॉइड्स में आते हैं। तो कुर्ची जो है स्टीरोइडल अल्कलॉइड, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। कुर्ची क्या है, एक स्टीरोइडल अल्कलॉइड है। कुर्ची का सोर्स होता है होलारहीना एंटी डायसेंट्रिका, इसका सोर्स होता है एपोसाइनेसी फैमिली होती है। इसके अंदर कोनेसिन प्रेजेंट होता है कुर्ची के अंदर, ठीक है, और ये किस में आता है, स्टीरोइडल अल्कलॉइड्स में आता है। देखिए अल्कलॉइड्स का है ना, मैंने एक वीडियो अपलोड किया हुआ है जिसमें आपके सारे के सारे अल्कलॉइड्स का बहुत ही अच्छे से रिवीजन हो जाएगा। आई बटन में मैं आपको लिंक दे रही हूँ अल्कलॉइड्स के वीडियो का, तो वो आप ज़रूर देखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो। Pharmacognosy की प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा आपको। नेक्स्ट है conference board is an organisation for compiling the index of, तो ये देख लेना इसका ये लीडिंग इंडिकेटर होगा, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। Okay, next capacity of a drug to cause fetal abnormality is termed as, तो इसको क्या बोलते हैं, ऑप्शन देख लीजिए, तो ये टेरेटोजेनिसिटी ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, टेराटोजेनिसिटी बोलते हैं। Capacity of a drug to cause fetal abnormalities, इसको बोलते हैं टेराटोजेनिसिटी।
देखिए कौन कौन सी ड्रग होती है टेराटोजेनिक होती है, जैसे आप एक पढ़ते हैं थैलिडोमाइड, थैलिडोमाइड का कई बार क्वेश्चन भी आता है। थैलिडोमाइड जो होता है ये क्या कराता है, फोकोमीलिया कोज कराता है। फोकोमीलिया मतलब कौन सी एबनॉर्मलिटी को कोज कराता है थैलिडोमाइड, फोकोमीलिया। फोकोमीलिया का मतलब क्या होता है, फोकोमीलिया में सील लाइक लिम्स हो जाते हैं, ठीक है। और जैसे टेट्रासाइक्लिन का भी कई बार आता है, टेट्रासाइक्लिन से क्या होता है, इसे बो रिटार्डेड बोन ग्रोथ हो जाती है और डिस्कलरेशन ऑफ टीथ भी होता है इससे, और वॉरफेरिन से हाइपोप्लाजिया हो जाता है, और भी कई है कार्बामाजिपिन जो, जो आपकी कार्बामाजिपिन है इससे न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट हो जाता है, वाल्प्रोइक एसिड से स्पाइना बाइफिडा है, तो ये सब ध्यान रखना आपको। नेक्स्ट है adipose tissue in newborn is called, तो जो एडिपोज टिश्यू होता है न्यू बोर्न में उसको क्या बोलते हैं, ब्राउन फैट। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा, क्या बोलते हैं उसको, ब्राउन फैट बोलते हैं। नेक्स्ट है which of the following is a nonapeptide hormone produced by the posterior pituitary. तो देखिए पोस्टीरियर पिट्यूटरी से है जो कौन कौन से हार्मोन प्रोड्यूस होते हैं, एक तो आपका होता है ऑक्सीटोसिन होता है ना, ऑक्सीटोसिन होता है, दूसरा वैसोप्रेसिन होता है। तो आपको इसमें ऑप्शंस में दिया ही वैसोप्रेसिन ही दिया हुआ, ऑक्सीटोसिन तो दिया ही नहीं हुआ, ठीक है। तो आपका इसको इतना बड़ा क्वेश्चन बना रखा है बट बिल्कुल ईजी है। तो ये नोनापेप्टाइड हार्मोन है produce by posterior pituitary is vasopressin, ठीक है। तो वैसोप्रेसिन आपका बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। प्रोलैक्टिन जो है ये एंटीरियर पिट्यूटरी से सिक्रेट होता है, तो एंटीरियर पिट्यूटरी के सारे के सारे हार्मोन अगर आपको याद है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, ओके। तो उसमें से एक प्रोलैक्टिन भी होता है। एल्डोस्टेरोन जो है ये मिनरल कोर्टिकोइड में आता है। एल्डोस्टेरोन जो एड्रिनल कोर्टेक्स जो है, एड्रिनल ग्लैंड के दो पार्ट होते हैं, कोर्टेक्स और मेडुला। तो एड्रिनल कोर्टेक्स से मिनरल कोर्टिकोइड, ग्लूकोकोर्टिकोइड, सेक्स कोर्टिकोइड ये सब हार्मोन सिक्रेट होते हैं, ओके। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है quaternary ammonium compound that is used detergent is, option देखिए सिरेमाइड, सेवलोन, क्लोरहेक्सिडिन या क्लोरोजाइलिनोल। तो ये ऑप्शन ए हो जाएगा, सीरेमाइड आंसर हो जाएगा इसका, ओके। नेक्स्ट देखिए procedure of removing ovaries is called, तो इसको बोल क्या बोलते हैं, प्रोसीजर ऑफ रिमूविंग ओवरीज, तो इसको बोलते हैं, देखिए ऑप्शन बी में दिया हुआ ऊफेरेक्टोमी बोलते हैं, ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, ऊफेरेक्टोमी बोलते हैं, ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है जो the following is an H two receptor antagonist, कौन सा है जो एच टू रिसेप्टर एंटागनिस्ट है। देखिए एच टू रिसेप्टर एंटागनिस्ट जो होते हैं इसमें टिडीन वाली ड्रग आती है, टिडीन वाली जिसके पीछे टिडीन लगा होता है, जैसे जैसे सिमेटिडीन हो गया, रेनिटिडीन हो गया, फेमोटिडीन हो गया, नेजिटिडीन हो गया, ठीक है। तो ये सब ड्रग आती है जो एच टू रिसेप्टर एंटागनिस्ट होती है। तो अब आप ऑप्शंस में से निकाल लेंगे, सिमेटिडीन जो है ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है haemostatic forceps is also known as, तो हीमोस्टैटिक फोर्सेप्स को और क्या बोलते हैं, तो याद रखना इनको आर्टरी फोर्सेप्स भी बोलते हैं, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। हीमोस्टैटिक जो फोर्सेप्स है इनको आर्टरी फोर्सेप्स भी बोलते हैं, ओके। नेक्स्ट है anaphylactic allergy falls under which of the following type of hypersensitivity. देखिए जो टाइप ऑफ हाइपर सेंसिटिविटी वहाँ से, तो जो एनाफाइलेक्टिक जो ये एनाफाइलैक्टिक एलर्जीज जो होती है टाइप वन में आती है, ध्यान रखना आपने, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। जो एनाफाइलैक्टिक एलर्जीज जो होती है कौन से टाइप की हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस में, तो टाइप वन हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस में आती हैं। नेक्स्ट है etoposide is a semi synthetic derivative of, तो इटोपोसाइड जो है ये सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव है किसका, देखिए ऑप्शन देख लीजिए, plant terpene, plant tannin, plant alkaloid, plant glycoside. देखिए इटोपोसाइड जो होता है ये सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव होता है किसका, पोडोफाइलोटॉक्सिन का, ठीक है। पोडोफाइलोटॉक्सिन जो होता है उसका सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव होता है इटोपोसाइड। और पोडोफाइलोटॉक्सिन जो है ये क्या है, एक प्लांट ग्लाइकोसाइड है। ऑप्शन डी आपने बिल्कुल राइट करना है। ये क्या है, पोडोफाइलोटॉक्सिन क्या प्लांट ग्लाइकोसाइड होता है। और ये क्या करता है, ये टोपोआइसोमरेज सेकंड जो होता है उसके फंक्शन को अफेक्ट करता है इटोपोसाइड, ओके। तो ये जो किस में आता है, ये एंटी कैंसर की ड्रग पढ़ते हैं ना उसमें आता है ये इटोपोसाइड। नेक्स्ट है question a pharmacy professional should be, ठीक है, तो क्या होना चाहिए फार्मेसी प्रोफेशनल को, देखिए ये क्या होना चाहिए, देखिए incapable of lateral thinking, non approachable, unavailable या ऑब्जर्वेंट। तो ऑब्जर्वेंट ऑप्शन बी डी जो है ऑब्जर्वेंट बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है endothelium is a squamous epithelium associated with lymph vessels, ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा इसका, लिम्फ वेसल्स। नेक्स्ट क्या है, कैप्टोप्रिल इज ए, देखिए कैप्टोप्रिल मैंने आपको बताया, प्रिल वाले क्या होते हैं, जो प्रिल जिनके पीछे लगा होता है वो ए सी ई इनिबिटर्स में आता है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा, ए सी ई इनिबिटर्स में आता है। कैप्टोप्रिल, लिसिनोप्रिल, रेमिप्रिल, ये सब किस में आते हैं, ए सी ई इनिबिटर्स जो एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनिबिटर्स में आते हैं, तो आपका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। M A O inhibitor, MAO inhibitor मतलब मोनो अमीनो ऑक्सीडेज इनिबिटर्स होते हैं। H M G CoA reductase inhibitor जो है इसमें स्टैटिन जो आपकी स्टैटिन्स जाते हैं ना, एच एम जी को जो कोएंजाइम ए इनिबिटर्स में स्टैटिन्स आते हैं हमारे, ठीक है, जैसे लोवास्टेटिन है, ये सब स्टेटिन्स वाली ड्रग आती है। अल्फा ग्लूकोसाइडेज इनिबिटर्स जो ओरल हाइपोग्लाइसेमिक्स में आप पढ़ते हैं ना, तो उसमें एक कैटेगरी आती है अल्फा ग्लूकोसाइडेज इनिबिटर, इसमें एक कार्बोज आता है, मिग्लिटोल आता है, ठीक है, ये सब आते हैं किसमें, अल्फा ग्लूकोसाइडेज इनिबिटर में आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है थर्टी सिक्स क्वेश्चन है which of the following is an Ayurvedic preparation containing self generated alcohol. ठीक, कौन सी जो आयुर्वेदिक प्रिपरेशन है जिसमें सेल्फ जनरेटेड अल्कोहल प्रेजेंट होता है, तो याद रख लेना इसमें आता है एक तो असावा आता है और एक अरिस्ता आता है, ठीक है, अरिस्ता और असावा ऐसी दो जो आयुर्वेदिक प्रिपरेशन है जिनमें सेल्फ जनरेटेड अल्कोहल प्रेजेंट होता है, तो आपने ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक ठीक कर देना इसका असावा, ठीक है, एक नाम और अरिस्ता और याद कर लेना। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है M R N A synthesized in the nucleus as, तो ये इसका ऑप्शन डी हो जाएगा H N R N A, ये याद कर लेना H N R N A हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है which of the following is macrolide antibiotic, तो मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक में कौन सी आती है, जैसे इसमें आती है रोक्सिथ्रोमाइसिन है, क्लेरिथ्रोमाइसिन है, एजिथ्रोमाइसिन है, इरिथ्रोमाइसिन है। तो ये सब ड्रग किसमें आती है? मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स में आती है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा इरिथ्रोमाइसिन जो है मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक में आ जाएगी। स्ट्रिप्टोमाइसिन, नियोमाइसिन, कैनामाइसिन ये सब किसमें आती है? एमिनोग्लाइकोसाइड्स एंटीबायोटिक्स में आती है। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है intake of minimum of four to ten drug at the same time on a regular therapeutic basis is called. तो इसको क्या बोलेंगे? फोर टू टेन ड्रग्स ले रहे हैं, ठीक है, एट द सेम टाइम, तो इसको बोलते हैं पॉलीफार्मेसी बोलते हैं। ऑप्शन सी हो जाएगा पॉलीफार्मेसी। नेक्स्ट है specific test for identifying imidazole ring in amino acid. Amino acid में जो इमिडाजोल रिंग है इसके आइडेंटिफाई करने के लिए कौन सा स्पेसिफिक टेस्ट होता है? ऑप्शन देखिए पोलिस टेस्ट, बायूरेट टेस्ट, मिलन्स या फोलिन टेस्ट। तो ये ऑप्शन ए हो जाएगा, पोलिस टेस्ट होता है। इमिडाजोल रिंग जो अमीनो एसिड में है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए कौन सा होता है? पोलिस टेस्ट, याद कर लेना। नेक्स्ट है ग्लूकोकोर्टिकोइड्स आर इन्वॉल्व इन, देखिए sodium metabolism, potassium metabolism, fat metabolism या फ्लूइड बैलेंस। तो ग्लूकोकोर्टिकोइड्स किस में इन्वॉल्व होते हैं? फैट मेटाबॉलिज्म। ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा, फैट मेटाबॉलिज्म। नेक्स्ट है which of the following hormone inhibit the secretion of insulin, glucagon and growth hormone. तो कौन सा हार्मोन है जो इंसुलिन, ग्लूकागोन और ग्रोथ हार्मोन सभी के सिक्रेशन को इनहिबिट कर रहा है? कौन सा हार्मोन है ऐसा? देखिए थायरोक्सिन, सोमैटोस्टेटिन, सीरोटोनिन या मेलाटोनिन। तो ये होता है सोमैटोस्टेटिन, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। सोमैटोस्टेटिन जो होता है ये इंसुलिन, ग्लूकागोन और ग्रोथ हार्मोन सभी के सिक्रेशंस को क्या करता है? इनहिबिट करता है। तो क्या हो जाएगा हमारा? सोमैटोस्टेटिन हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है both snail and crabs are vector of which of the following disease. तो स्नेल्स एंड क्रैब्स वेक्टर्स होते हैं, कौन सी डिजीज के वेक्टर्स होते हैं? तो ये होते हैं पैरागोनिमियासिस। ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, पैरागोनिमियासिस जो है इस डिजीज के ये वेक्टर्स होते हैं snails and crabs. Okay, next देखिए क्वेश्चन है trachoma is an infectious disease of the. तो सर बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, ट्रैकोमा जो है आई की डिजीज होती है ना, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। ट्रैकोमा क्या होती है? इन्फेक्शियस डिजीज होती है, किसकी होती है? आई की होती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है एनसाइक्लोस्टोमा डिओडिनेल इज ए. ऑप्शन देखिए नीमेटोड, अमीबा, प्रोटोजोन या फंगस। तो क्या होता है ये एनसाइक्लोस्टोमा डिओडिनेल क्या होता है? जो आप हुकवोम होता है ना, एक हुकवोम में आता है, एक तो एनसाइक्लोस्टोमा डिओडिनल, डिओडिनेल आता है, एक निकेटर अमेरिकेनस भी आता है ना। तो ये निमेटोड ऑप्शन ए राइट कर देंगे आप, निमेटोड होता है। नेक्स्ट है which of the following can be marketed under under generic name. तो कौन सी ड्रग है जो जेनरिक नेम में मार्केट कर सकते हैं? ऑप्शन देखिए एनाल्जिन, ग्लूटिथिमाइड, बार्बिटल या मैप्रोबेमेट। तो ये एनाल्जिन ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। जो कौन सी है एनाल्जिन जो है उसको मार्केट कर सकते हैं अंडर ए जेनरिक नेम, है ना। तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा एनाल्जिन। नेक्स्ट है marasmus is associated with. Option देखिए fat and protein deficiency, fat and carbohydrate deficiency, protein and carbohydrate deficiency या ओनली प्रोटीन डेफिशिएंसी। तो मरास्मस जो है ये है protein and carbohydrate deficiency, option C right हो जाएगा, protein and carbohydrate deficiency. Okay, नेक्स्ट है deglutination is a term related to. Options है च्यूइंग, स्वेलोइंग, च्यूइंग या बाइटिंग। तो जो डीग्लूटिनेशन का मतलब होता है स्वेलोइंग, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, स्वेलोइंग। ओके, तो ये 50 क्वेश्चंस हो गए। अब एक क्वेश्चन है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में देंगे। क्वेश्चन है vitamin involve in the biosynthesis of collagen is काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए टोकोफेरोल, एस्कॉर्बिक एसिड, बायोटिन या पैंटोथेनिक एसिड, कौन सा विटामिन है जो कोलाजन की बायोसिंथेसिस में इन्वॉल्व होता है, ऐसा कौन सा विटामिन है? तो आपको इसका आंसर देना है कमेंट बॉक्स में। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस टाइप के इंपॉर्टेंट MCQs होते हैं जो आपके सभी फार्मा एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, हम अपने चैनल पर डिस्कस करते रहते हैं। ठीक है, तो अगर आप किसी भी फार्मा एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही यूजफुल रहने वाला है। तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Okay, thank you.